Exercise 7.1 पहला प्रशन है, हमें X के सब्पिक्ष अउकलन करना है, साइन एक्स स्क्वाइर का, तो हम इसे Y के बराबर माल लेते हैं, Y बराबर है साइन एक्स स्क्वाइर, अब देखो, X स्क्वाइर एक फलन है, जिसका हमने यहाँ साइन लिया है, अर्थात ये एक फलन के फलन का रूब है, और जैसा हम उधारनों से समझ चुके हैं, कि यहाँ चेन रूल लगेगा, श्रंकला का नियम का प्रियोग होना है, तो हम D Y Y D X, बराबर साइन एक्स का होता है, कॉस एक्स, साइन एक्स का अउकलन, यदि हम X के सापेक्ष निकालें, तो वो होता है, कॉस एक्स, इसलिए साइन एक्स स्क्वाइर का क्या हो जाएगा, कॉस एक्स स्क्वाइर, और क्योंकि हमने एक्स स्क्वाइर को यहाँ एक्स मान लिया है, इसलिए हमें दुबारा से अउकलन करना पड़ेगा, D Y D X of X स्क्वाइर, चेन रूल, श्रंकला का नियम, यह हमारा साइन एक् को हमने माल लिया कि यह sin x का रूप है इसलिए अब हमें x square का पुनहें अउकलन करना बड़ेगा और यह गुणा में आएगा sin x का cos x होता है इसलिए sin x square का हो गया cos square into d by dx of x square अब x square का अउकलन हम जानते है 2x होता है इसलिए मान कितना हो गया cos x square into 2x अर्थात व्यवस्तित करने से यह मान हो गया 2x into cos x square यह हमारा d y by dx का मान हो गया sin x square के अउकलन का मान हो गया अब हम दूसरे प्रशन को लेते हैं